नमस्कार आप देख रहे हैं जीयोविनूज तो दोस्तों वक्त हो गए दोपार की बड़ी खबर को जानने का तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जीयोविनूज को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बिलको ओन करदीजीए जान इस बिमारी के 24 गंटों में 65,000 से अधिक नए मामले आए सामने अब तक 49,000 से अधिक लोगों की चली गई है जान जिहां पुरा दीश आज 74 वा सतंतता दिवस मना रहा है लेकिन इस खुसी के महोल में भी लोग थोड़ा डरे और सहमे हुए हैं और आज की दिन को पूरी तरह से खुल कर enjoy नहीं कर पा रहे हैं इसका एक मात्र कारण इस बिमारी के लगातार बढ़ते हुए मामले हैं इस बिमारी के तेजी से आ रहे हैं आकड़े काफी डराने वाले हैं तो वहीं पिछले 24 गंटों में एक बार फिर 65,000 से अधिक नए मामले मिले हैं पिछले एक महीनो से देश में रोजाना 50,000 से जादा मामले आ रहे हैं 24 गंटों में देश में कुल 65,000 दो नए मामले सामने आए हैं जिसके बाद कुल संकरमितों की संक्या 25,26,193 पर पहुँच गई है इस बिमारी के वज़े से पिछले एक दिन में 996 लोगों ने जान गवाई है जबकि समय इस बिमारी से संकरमित 6,68,220 लोगों का उपचार चल रहा है और अब तक 18,8,936 लोग ठीक हो चुके हैं बीजेपी ने महराष्ट के पुर्व मुख्यमंत्री देवेंद फणनवीस को बनाया बिहार का चुनाव प्रभारी जिहां भारती जंता पार्टी के वरिष्टनेता और महराष्ट के पुर्व मुख्यमंत्री देवेंद फणनवीस को इस साल पार्टी ने बिहार में होने वाले विधानसबा चुनाव के लिए पार्टी की ने चुनाव प्रभारी न्यूक्त करने का फैसला किया है आपको बतादे कि महराष्ट चुनाव के दोरान बिहार के बीज़पी प्रभारी भुपेंद रियादव को महराष्ट का चुनाव प्रभारी बनाय गया था अब इस जोड़ी को एक बार फिर से बिहार चुनाव में भी आजमाने की कोसिस कर रही है इसके अलावा पार्टी और संगठन में भुपेंद रियादों की सक्रियता अधिक होने की वज़े से उनके साथ दिवेंद फणनवीज को बिहार चुनाव में लगाया गया है पंजाब के सिक्षामंत्री सिंगला का बड़ा वयान कहा मुफ्त स्मार्टफोन देने का वादा करने वाले धोके बाजों के जहांसे में ना आएं वाटसेप और अन्य सोसल मीडिया प्लेटफॉर्म पर घुम रहे फरजी संदेशों का गंभीर नोटिस लेते हुए सिंगला ने बोला कि पंजाब स्मार्ट कनेक्ट स्कीम सिर्फ गॉबर्मेंट स्कूलों के बारहवी क्लास के स्टूडेंट्स के लिए है और उनको सरकारी स् प्रवेश के अधार पर मुफ्त में स्मार्टफॉन मोहिया कराने की दिखी जा रही है इसलिए अन्य लोगों को ऐसी स्कीम के दायरे में लाने का प्रस्ट नहीं पैदा नहीं हो रहा है सिक्षा मंत्री ने बताया कि राज्यसरकार ने ऐसी कोई साइट या फिर सोसल मीडिय प्लेटफॉर्म की अरंब अभी तक नहीं की है जिस पर स्मार्टफॉन के लिए रजिस्टेशन किये जा रहे हो उन्होंने ओनलाइन धोके बाजों को साइबर क्राइम रोक्थाम कानूनों के अधीन गंभीर नतीजे भूगतने की चेतावनी जारी कर दी है उन्होंने जनत जनसक्ती पार्टी की अहम बैठक आज नितीश कुमार को बड़ा जटका दे सकते हैं चिराग पासवान जिहां बिहार में विधानसवा चुनाव को लेकर सियासी गहमा गहमी के बीच एक बड़ी खबर सामने आ रही है राम बिलास पासवान के बेटे और लोक जनसक्ती पा पार्टी के प्रमुख चिराग पासवान आज बड़ा एलान कर सकते हैं कहा जा रहा है कि लोजपा आज बिहार की नितीश कुमार की सरकार से अपना समर्थन वापस ले सकती है इस तरह बिहार में एंडिये को एक बड़ा जटका लग सकता है पटना में आज लोजपा कारिय पार्टी की अहम बैठक होने वाली है और सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक पार्टी सुप्रीमो चिराग पासवान बैठक में बड़ा फैसला ले सकते हैं पार्टी सूत्रों ने ये जानकारी दी है कि जदियू के वरिष्टनिता ललन सिंग ने प्रधानमत्री नरे इसा कर सकती है